उमरिया में यातायात को सुगम बनाने के लिए तमाम तरह के प्रयास किए जा रहे हैं। इसके साथ ही दुर्घटनाओं में कमी लाने की कोशिशें भी जारी है। इसी को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर एक मुहिम चलाई जा रही है ताकि लोगों को जागरूक किया जा सके। उमरिया में सड़कों पर वाहनों की रफ्तार के कारण आए दिन सड़क दुर्घटनाओं में बढ़ोतरी देखी जा रही है। इसको रोकने सहित यातायात नियमों का पालन कराने के लिए हेलमेट का निरंतर प्रयोग करने की हिदायतें भी दी जा रही है। इसी के संबंध में एसपी उमरिया प्रमोद सिन्हा और एसडीओपी जितेंद्र सिंह के मार्गदर्शन में पाली थाना क्षेत्र के अंतर्गत एक मुहिम चलाई जा रही है, जिसमें वाहन की रफ्तार की जांच कर जुर्माना लगाया जा रहा है। इसके साथ ही यातायात नियमों की जानकारी से अवगत करवाकर सुरक्षा के साथ आवागमन करने की सलाह भी दी जा रही है। इस दौरान पुलिस ने नियमों का उल्लंघन करने वालों पर जुर्माना लगाकर उन्हें दंडित भी किया। एसडीओपी ने बताया कि यातायात नियमों का पालन कराने के लिए हमारी कार्रवाई यूँ ही जारी रहेगी।
ये पुलिस अधीक्षक महोदय उमरिया श्री प्रमोद कुमार सिन्हा सर के द्वारा निर्देशित किया गया है कि जो वाहन हाईवे पर ओवर स्पीड में चल रहे हैं, उनके ऊपर चालानी कार्रवाई की जानी है। उसी तारतम्य में आज जो इंटरसेप्टर व्हीकल है, उसको जीरो ढाबा और मुदरिया के बीच में उसके द्वारा जो ओवर स्पीडिंग से वाहन जा रहे हैं, उनको चेक किया जा रहा है, जिसमें आज तीन वाहनों के ऊपर अभी तक ओवर स्पीडिंग का प्रकरण पंजीबद्ध कर तीन हज़ार रुपये समन शुल्क वसूला गया है। इसके अलावा जो वाहन चालक हैं, उनको जो स्पीड, जो गति सीमाएँ हैं, उनका पालन करने के निर्देश दिए जा रहे हैं। इसके अलावा टू व्हीलर्स जो है वो हेलमेट लगाकर चलें और फोर व्हीलर्स सीट बेल्ट लगाएँ एवं जो आवश्यक दस्तावेज होते हैं उनको अपने साथ रखकर चलने की सलाह भी दी जा रही है।
यातायात के नियमों के प्रति जागरूकता अभियान के परिणाम भी देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि अब लोग चालान के डर से ही सही लेकिन नियमों का भरपूर पालन कर रहे हैं। Bureau report, MP news, Umaria.